हेलो दोस्तों आज से स्टूडियो में हम लोग जानने वाले हैं क्लॉक रिजनिंग के बारे में क्लॉक रिजनिंग मतलब कि यदि वास्तव में किसी घड़ी में पांच बज रहे हो या छे बज रहा हो तो उसका जब मीरर देखेंगे मीरर में जब उसका इमेज देखेंगे तो उस इमेज में कितना बज रहा होगा यह हम जान जाएंगे इस वाले वीडियो के बार या एक और चीज हम जानने वाले हैं कि यदि कोई ओरिजिनल क्लॉक है जो बाहर 5 बज रहा होगा 6 या 7 या 8 जो भी अगर उसको हम वार्टर में देखेंगे तो जो वार्टर इमेज बनता है या पानी में जो प्रतिम बनता है वो कितना बनता है यह सेम रहता है या अलग कुछ दिखाता है वो सारी बातों की जनकारी जो है इस वीडियो में आपको मिलने वाली तो चलिए शुरुवात करते हैं, सबसे पहले यहां पर एक mirror बना दिया जाता है, यह हो गया आपका mirror, चिक है, और इस mirror में यह आपका एक time दिखा रहा होगा, इसमें छोटा वाला जो है वो hour hand है और यह बड़ा वाला minute hand है, तो यह 12 के सामने है और यह 9 के सामने है, तो यदि इसको हम mirror में देखेंगे, तो कैसा दिखेगा, तो mirror एक rule फॉलो करता है, यह inverse variation फॉलो करता है, inverse variation का मतलब होता है, पार सुवी स्थापन, पार सुवी स्थापन का मतलब होता है, कि भूजायें जो है, वो अदला बदली कर लेती, यह दाहिना हाथ लगा कि बाया हाथ यह दाहिना हाथ है, इमेज में देखने प्रैसा लगता है, तो सेम जीज यहां पर होगा, यह इधर 9 की तरफ है, तो यह इतना मूड करके कि तरफ हो जाएगा, इसके just opposite, है न, और यह तो बीच में है, तो इसका तो left right है नहीं, तो जैसे है वैसे ही रह जाएगा, है न, य यदि mirror image हम 9 बजे का देखेंगे घड़ी में, तो वो कितने बजे का दिखाएगा, तीन बजे का दिखाएगा, समझ में आपको आगया, चलिए, और कुछ बातों को समझते हैं, और इजिनली एक घड़ी बना करके, चीखें न, यह हो गया घड़ी का, तो इस घड़ी में, अगर हम यहाँ पर dot से denote करें, यह तो बीच में है, और यहाँ पर यह क्या हो जाएगा, 3, यह क्या हो जाएगा, 9, यहाँ पर क्या हो जाएगा, 12, और यहाँ पर क्या होता है, 6 होता है, इतना तो मालूम होगा, ठीक है, फिर यहाँ पर 12 के बाद क्या होता है, 1, 1 के बाद क इस तरीके से सजा हुआ रहता है तो इसमें क्या होता है कि यदि हम image बनाने वाले हैं तो हम यह देखेंगे कि यहाँ पर हम एक mirror बना देते हैं चीक है और हम इधर कोई time show out करते हैं और वहल wellness तो देखते हैं कि इधर image कितना बनता है तो यदि हमने धाता है undertaking सामने हो जाता है इसके सामने में सब्लाइन के सामने हो जाएका थी के सामने हो जाएगा और यहां पर 11 के सामने है तो यहां पर उसके बाद क्या होगा वन के सामने और यहां पर यह तो इस तरीके से और इनली होता है यह अब्जर्वेशन पर है आप ध्यान दीजेगा ऐसा होता है तो यह नॉर्मली आप्जर्व करेंगे तो ऐसा होता है तो आपको यह आवर वाला दिखाना आशान हो जाएगा लेकिन जब मिनट इंक्लूड हो जाएगा तो थोड़ा सा मु तो उस मुश्किल को हल करने के लिए एक ट्रिक बना और वो ट्रिक क्या है वो समझते हैं वो ट्रिक बहुत ही आसान है कितना भी आवर हो रहा हो कितना भी मिनट हो रहा हो उन सब सवालों का जवाब आप बहुत ही आसानी से दे सकते हैं कैसे वो मैं आपको बताने बना तो उस given time का जो mirror image होगा, उसको निकालने का mirror image निकालने का जो तरीका होता है, वो तरीका क्या होता है बताई, mirror image निकालने का तरीका क्या होता है बताई, तब पता तो आपको है नहीं, मैं बता रहता हूँ, क्या है, वो यह तरीका है कि आपको given time को 12 में से घटा देना है, 12 hour म जिस time का mirror image पूछ रहा है उस given time को 12 में से घटा दीजेगा तो mirror image एकदम exact आज जाएगा ठीक है आप चेक भी कर सकते हैं ठीक है तो यदि आपसे कहें कि पांच बज रहा है और इसका मुझे mirror image चाहिए तो हम क्या करेंगे यह given time है यह given time हुआ तो कैसे निकालेंगे 12 में से minus करेंगे 12 में से minus करेंगे 5 को तो कितना आएगा 7 आएगा इसमें भी मैंने बताया था आपको यदि यहाँ पर 5 कहां पर है बताईए यहां पर है चीक है तो 5 का कहां पर बनता है यहां पर 7 का 5 पर बन रहा है तो 5 का कहां पर बनेगा 7 पर इंटर आपका दिया हुआ हो उसको आप ऐसे कर सकते हैं कुछ और उदाहरनों के लिए लेते हैं एक्जामपल को तो पांच बच करके 30 मिनट हो रहे हैं देखें मिनट वाला में दिक्कत होता है तो उसको आसान बनाने का तरीका है कैसे तो पांच बच करके 30 मिनट हो रहे हैं और इसक तो घटाई है कैसे तो इसे से ये उधार ले लेगा कौन ये वाला मिनट वाला पोर्शन और एक घंटा ये उधार लेगा तो ये कितना घंटा हो जाएगा एक ग्यारा घंटा और एक घंटा गया है उथर मिनट में कनवर्ट हो जाएगा तो कितना मिनट हो जाएगा 60 मिनट और उस में से घट जाएगा कितना 5 बज करके 30 मिनट आपका अंसर हो जाएगा 0 6 में से 3 गया 3 और 11 में से 5 गया 6 यानि यह 5 बज करका 30 मिनट given time है तो 6 बज करका 30 मिनट क्या हो जाएगा mirror image हो जाएगा उस clock का ठीक है ना आएक मैं को में सिर्फ यह किया है बता रहा है तीस मिनट को हरें तो बच रहा है तो 11 बज़ करके 30 मिन्ट होगा यदी कि यहां पर इस सवाल यह आजाए कि यहां बज़ करका यह बज़ कर चालीश मिनट हो रहे हैं इसको कैसे फिर निकाल है सब्सक्राइब नहीं सकता है तो जो बारह चालीस होता है इसको अगर हम करेंगे ट्वेल्वावर में तो क्या में कर्मट हो जाएगा बताइए जल्दी एट है ना बारह आठ बीस और यह कितना हो जाएगा चालीस मिनुट तो आठ बज करके चालीस मिनुट हो रहे है अब इसका मिर्ण इजमिच कैसे निकलेगा तो एक ग्यारह साथ में से माइनस कर देंगे आठ चालीस को तो क्या हो जाएगा बीस हो जाएगा और आठ और यह कितना तीन चिक है यानि अगर घरी में आठ बज करके चालीस मिनुट हो रहे हैं तो मिर् त्वाल थोड़ा सा और क्या कर देगा भूमा देगा थोड़ा सा और डिफिकल्ट बनाएगा वह क्या कहेगा कि कि छोव बच करके यह पाँच पुर्ण नंग है एक बटा चार मीनट हो रहा है ठीक है छे बच करके पांच पुर्णांक एक बटा चार मिनिट हो रहा है इसको आप मिरर इमेज बना के दिखाईए ठीक है तो अगर हम चलेंगे तो तो देखी बहुत दिफकल्ट हो जाएगा तो लॉजिक लगा लेंगे क्या करेंगे एक ग्यारह बच करके ठीक है न इसमें यह साथ मिरट में से मैंख करेंगे छेंबर करके पार्श पुर्णांग Cant 4 चार है बहुत इसलिएगे तो कैसे माहिएलिक तो आयց तो तरीका है कि आप नॉमली आप ऐसे साथ लिख लें और इसमेंस करते पार्श पुर्णांस भरटा थोड़ा जल्दी ही हो जाएगा मुझे लगते हैं थोड़ा सभी रहेगा और इसमें से इसको माइनस करने पर रिजल्ट वहीं आप वहाँ पर लिख सकते हैं तो यह था आपका मिरर इमेज किसी भी टाइम का आप दिखा सकते हैं बहुत ही एजली कुछ करना नहीं है आपको क्या कर देना है बताइए बारह आवर में से उसको माइनस कर देना है बारह आवर को दो रूपों में लिखा जा सकता है एक तो बारह आवर के रूप में डिरेक्ट एक एक ग्यार बारा बच करके 60 मिनट के फर्म में भी और उसका भी मतलब 12 ही होता है ठीक है लेकिन यदि आप से सवाल कर दे कि अब आप कि वाटर इमेज बनाई है तो वाटर इमेज कि तो वाटर इमेज में कैसे होगा तो यह घरी है ठीक है अब इस घरी में हमने यहां से एक आठीक बनाया था क्या मेर तो इस बार कैसा हो जाएगा वही मेर जो है वो इस तरीके से कि जैए कि मेरे एक्जक्न में है नहीं बट मैने एक सपोॉज कर लिया कि जैसे वहाँ पर लाइटरल agers ना इधर से इधर अब उपर से नीचे होगा ठीख वहाइं तो यहां पर भी शेम है यदि यहां पे नौ बज़े की तरफ 9 बज़े की तरफ अगर क्यों होगा तो वह गण को कि तरह हो जाएगा सिरी कितुर और यदि वह 10 कि तरफ हो तो यह कि तरफ अर यहां से किससी तरफ हो जाएगा वो नहीं से चानल हो जाएगा है इस तरीके से गिवन टाइम है यदि कोई गिवन टाइम है तो आपको कुछ नहीं करना है उस गिवन टाइम को है ना सब्ट्रेक्ट करना है सब्ट्रेक्ट टेड फ्रॉम और किसे सब्ट्रेक्ट करना है उसको सब्ट्रेक्ट करना है अठारव बच करके अब ट्रिक में पूछना इसका वाटर इमेज बनाई है तो क्या करेंगे 18 बज करके 30 मिनुट में से माइनस करेंगे पांच बजहे को तो कितना हो जाएगा बताईए बहुत ही असला है तेससे जीरू गटेगा तो तीस फीर से रह जाएगा और यहां पर ख्धलिखा बताये देरा लिए तेरा बशकर के 20 मिनटे ... हैं यदि पांच बशकर गे थर्टेव से 20 गया टेन थारह में। छाइगा तेरह तो त्टेरह बच करके 10 मिनट बोलेंगे यह इसमें त्टेरह पिख लिक सकते हैं बताये 12 और एक तेरह यहनि कितना बज रहा है घाड़ी में एक बच करके 30 मिनट इस वाले में और इसमें कितना बज रहा है एक बज़ करके दस मिनट ठीक है तो सवाल ऐसे पूछेगा आपसानी से जवाब दे सकते हैं चीक है यदि सवाल ऐसा पूछ दे यानि कैसा 16 बज करके 20 मिनट हो रहे है इसका वाटर इमेज बनाई तो सिंबल से बात ह vais करके के सवाल और से इसमें अगर आपको बोले वाटर इमेज 20 मिनट के घटा दी यह और यदि कहे मेर रिमेज बनाना है तो आपको 12 बजे से मतलब घटा देना है या 11 बज करके 60 मिनिट से उसको माइनिस कर देना है मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा यह एक सवाल अगर ऐसा पूछ दे जो 30 से जादा हो तो मैं यहां पर बोल रहा हूं कि छे बज करके 50 मिनिट हो रहे हैं इसका वाटर इमेज बनाई तो कैसे होगा तो यदि हमें 18 बज करके 30 लिखते हैं तो यह कम हो जाता है छे बज क्छे तो कम हैं बट 50 जादा है तो हम क्या कर बज नहीं करके 50 मिनिट को माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा 40 हो जाएगा और इदर 17 दा तो कितना हो जाएगा 11 तो 11 कितना बज रहा होगा बताएए शे बज करका 50 मिनट तो यह वाटर इमेज और मीरण इमेज का concept मैं आशा करता हूं कि आपको शमन में आया होगा यह विए देखने के लिए आप लोग का धन्यवाद अगर चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइब करें और लोगों में शेयर करें